IPL के तेरहवें सीजन का आयोजन यूएई में होना है, लेकिन Chennai super kings की टीम में कोविड 19 के घुसपैठ के बाद अब तो आईपीएल को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। ऐसे में कयास लगाया जा रहा है कि कोविड 19 के चक्रव्यूह में Chennai super kings की टीम के फंसने के बाद अब आईपीएल 2020 का ओपनिंग मैच खेलने से भी महेंद्र सिंह धोनी की टीम चूक सकती है। हालाँकि बीसीसीआई की तरफ से आधिकारिक तौर पर आईपीएल 2020 का शेड्यूल जारी नहीं हुआ है, लेकिन कयास लगाया जा रहा है कि आईपीएल का opening match Chennai super Kings नहीं बल्कि Mumbai Indians और Delhi capitals के बीच हो सकता है। हालाँकि आईपीएल नियमों के मुताबिक गत विजेता और उप विजेता टीमों के बीच ही अगले साल ओपनिंग मैच होता है, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी के टीम के कोविड 19 के चक्कर में फंसने के बाद बीसीसीआई इस बार आईपीएल के नियमों में बदलाव करने पर विचार कर रही है। एक रिपोर्ट के मुताबिक विश्व भर में फैली महामारी को देखते हुए बीसीसीआई कोई भी जोखिम फैसला लेने से परहेज कर रही है। महामारी को देखते हुए कयास तो ये भी लगाया जा रहा है कि एक बार फिर आईपीएल को पोस्टपोन किया जा सकता है। खैर, अब तो बीसीसीआई की तरफ से आधिकारिक तौर पर आईपीएल 2020 के लिए नए शेड्यूल आने के बाद ही तस्वीर साफ हो पाएगी कि आईपीएल का ओपनिंग मैच आखिर किन टीमों के बीच होगा। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो आईपीएल 2020 के पहले मुकाबले में Delhi capitals और Mumbai indians के बीच जबरदस्त टक्कर देखने को मिलेगी। इस हाई वोल्टेज मुकाबले में Delhi capitals की टीम को ही जीत का प्रबल दावेदार माना जा रहा है। इस मैच के दौरान क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी रहेगी Delhi capitals के दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज Rishabh Pant पर। आपको बता दें कि Rishabh Pant बेहद ही आक्रामक बल्लेबाज है। हाल ही में अभ्यास मैच के दौरान Rishabh Pant ने मात्र 19 गेंद पर शतक जड़कर Mumbai indians के गेंदबाजों को संकेत दे दिया है कि इस बार Delhi capitals के बल्लेबाजों का ही बोलबाला रहेगा।